गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। गोस्वामी तुलसीदास की बात चल रही है, जिसमें उन्होंने आने वाले भविष्य की घोषणा की है। समझाने का प्रयास ये किया है कि जो अंतर बैठी हुई चेतना है वो स्वयं भोलेनाथ, विश्वनाथ, भूतनाथ हमारे अंदर विराजमान हैं। और वो जो विराजमान है, जहां पर उसको काशी कहा है, ये जो स्थान है हृदय का, इसको काशी कहा है। जितने भी जीव प्राणी संसार में हैं, उन सबके अंदर बैठी हुई वो चेतना शिव, अगर स्त्री पुरुष है तो शिव और स्त्री है तो पार्वती। उन्होंने कहा ये दोनों इसी स्तर की आत्माएं हैं, परंतु कलयुग के प्रभाव से, कल बताया था गणेश जी जिसके सेनापति हैं और यमराज जिसका जज है, वो भी काल की गति को रोक नहीं पाए और उसने आकर के चेतना में विकार पैदा कर दिए। कुछ परिजन हैं जो मेरे बहुत नजदीक रहते हैं और उनको मैं बहुत चाहता हूं। इस संबंध में मैं उनसे बात करता रहता हूं।
मैं बात कर रहा था, परंतु एक चीज पैदा होती है, उसको कहते हैं संशय। पता नहीं होगा कि नहीं होगा, कहीं ऐसा तो नहीं झूठ मूठ बहकाया जा रहा है। मैंने समझाया, चाहे झूठ मूठ ही बहकाया जा रहा हो ना हो, आपकी काशी में तो निखार आए। मैं तो ये कह रहा हूं, गोस्वामी तुलसीदास ने राम के चरित्र का साक्षात वर्णन कर दिया, और अब आकर के ये मान लिया जाए वो बूढ़े हो गए, पुराने हो गए, झूठे हो गए। अगर वो झूठ भी हैं तो क्या ये हमारे हित में नहीं है कि हमारी काशी नगरी में विश्वनाथ स्वयं आकर के बैठ जाएं? क्या ये ठीक नहीं है? गोस्वामी तुलसीदास जी जो इशारा कर रहे हैं वो एक ही इशारा कर रहे हैं, जीवन में त्याग सबसे परम आवश्यक है। जीवन में त्याग परम आवश्यक है। मैं पूछता हूं, बताओ बेटा, रोटी खाना, पानी पीना, सांस लेना, ये तो आप बिल्कुल साक्षात जानते हैं। ये तीनों आवश्यक हैं या नहीं है? छोड़ दें, अगर आवश्यक नहीं है तो इनको भी छोड़ दें। एक मिनट भी जिंदा नहीं रह सकोगे। बोलिए, ये तीनों आवश्यक हैं कि नहीं है? एक से एक बढ़कर के है। आदमी रोटी खाता है, जरूरी है रोटी खाना, परंतु उससे भी शायद ज्यादा जरूरी है मल विसर्जन करना। उससे भी जरूरत जरूरी है मल विसर्जन करना। दोबारा बोल रहा हूं, जिस बात को बोल रहा हूं उसको समझने का प्रयास करना। आप अपने निजी के परिवार के प्रति बड़े भावनाशील हैं।
परंतु जब करने पर, सेवा करने पर नंबर आता है तो कहीं ना कहीं स्वार्थ जग जाता है। भावनाशील का मतलब है समर्पण समर्पण। मेरी ज़िंदगी मेरे लिए नहीं है। अपने भोलेनाथ के बारे में जरा सोच करके देखना, उसका कितना समर्पण है। एक एक जीव, एक एक जीव पर पैनी दृष्टि रखता है और एक एक जीव को उस रास्ते पर लेकर के चलता है जिसमें उसका उद्धार हो जाए। सबको उस रास्ते पर लेकर के चलता है। बेटा, जब पेट में बैठ रखा हुआ मल बाहर हो जाता है, अंदर से सोच करके देखना कितनी ताजगी, कितनी खिलखिलाहट। अगर किसी को बदहजमी बिल्कुल ना हो और बैठते ही उसकी लेट्रिन साफ हो जाए तो पेट, जीवात्मा, पाचन सिस्टम कितना हल्का हो जाता है। और वह अंदर से मांग करता है परिवर्तन, मुझे तुम्हें आगे लेकर के जाना है। जरा पेट के पाचन तंत्र के बारे में सोच करके देखिए, वो क्या कह रहा है, मुझे तुम्हें स्वस्थ रखना है, मुझे तुम्हें आगे बढ़ाना है, मुझे तुम्हारा अच्छा करना है, इसलिए मुझे और दो, इसलिए मुझे और दो। वो मांग करता है, मांग करता है। प्रगति का नवाचरण, प्रगति का नव आचरण त्याग है, भोग नहीं, भोग नहीं, त्याग है। त्याग के बाद तो शक्ति अपने आप मांगती है, ला मुझको दे, मैं तुझे और दूँ। अर्थात एक ही बात कहता हूँ, क्या हमारी जीव, क्या हमारा जीव अंदर से जो काशी नगरी बीमारी से ग्रसित हो गई है, वो उन्हीं बुराइयों को नहीं मांग रही, जिस रोग से वो ग्रसित है उसी को मांग रही है। काहे के लिए? जल्दी से खत्म होना चाहती है, जल्दी से खत्म होना चाहती है। परिवर्तन तो ये भी है, परंतु परिवर्तन एक और भी है। अशुभ के स्थान पर शुभ की मांग, अशुभ के स्थान पर शुभ की मांग की जाए, अशुभ की मांग ना की जाए। परिवर्तन शुभ की तरफ हो, हमारी दिशाधारा शुभ की तरफ हो, अशुभ की तरफ ना हो। तभी एक को छोड़ करके दूसरे की प्राप्ति उत्थान के रूप में संभव है। अगर दुनिया में अंकुश ना होता, आत्मा का कहिए, परिवार का कहिए, समाज का कहिए, आदमी के कारण आदमी में अपनी इज्जत बेइज्जती का नहीं होता तो आदमी कोई अच्छा काम नहीं करता, बुरे ही काम करता। शुभ की तरफ रखा हुआ एक कदम जब आगे बढ़ता है तो उतने ही अशुभ को छोड़ता चला जाता है। यह अशुभ का परित्याग है। आपने मल विसर्जन किया और हुआ, परंतु पेट में थोड़ा सा रुक गया, वो बोझ बना रहेगा, तनाव बना रहेगा, बोझ बना रहेगा, तनाव बना रहेगा। भोजन के प्रति अरुचि पैदा करेगा, जीर्णता को बढ़ाएगा, नए खाने को स्वीकार नहीं करेगा, अशुभ की तरफ बढ़ेगा। शुद्ध वायु ग्रहण करता है, पेट में भरता है, अशुद्ध वायु को छोड़ता है। यही एक तरीका है जीवन जीने का। अशुद्ध को छोड़ करके फिर शुद्ध की मांग करता है। इसलिए हमको उस रास्ते पर चलना है जो हमें बुराई से अच्छाई की तरफ लेकर के चले, उस रास्ते पर हमको चलना है। अब मैं गोस्वामी जी की बात को कहूंगा।
और आज मुझे दिक्कत भी है। दिक्कत क्या है? तुम्हारी मां को सांस की दिक्कत हो रही है, मुझे उन्हें अस्पताल लेकर के जाना है। पांच मिनट में दो दो ही बता करके मैं अस्पताल की तरफ निकलूंगा। आठ बजे मुझे वहां पर पहुंचना होगा। ध्यान की प्रक्रिया को, ओंकार नाद की प्रक्रिया को आप यथावत स्वयं करेंगे। रचत बिरंचि हरि पालत हरत हर, तेरे ही प्रसाद जग अग जग पालिके। तो ही में विकास विश्व, तो ही में विलास सब, तो ही में समान मातु भूमि धर बालिके। दीजे अवलंब जगदम्ब न विलंब कीजे, करुणा तरंगनी कृपा तरंग मलिके। रोष महामारी परितोष महतारी दोनी, देखिए दुखारी मुनि मानस मालिके। देखिए कैसी बात कही है। भावार्थ अभी बताऊंगा, जो मुझे समझ आया है उसको मैं आपको बता रहा हूं। हे भगवान, चर अचर में पलने वाली, उसमें विराजमान रहने वाली, ये तेरी ही सत्ता है, ये तेरी ही सत्ता है। इसी के सत्ता के अंदर अगर पुरुष है तो शिव का निवास है, अगर स्त्री है तो पार्वती का निवास है। तेरी ही कृपा से ब्रह्मा जी सृष्टि की रचना करते हैं और विष्णु जी उसका पालन करते हैं, महादेव जी उसका संहार करते हैं। सारे विश्व का तेरे ही विकास में विकास होता है। दोबारा सुन लीजिए बहुत अच्छे से। ईश, इसके अंदर बैठी हुई चेतना का विकास ही भगवान का विकास है, इसके बाहर नहीं। मैंने भी कहा आप बड़े भावनाशील हैं, परंतु जब कर्म पर आते हैं, अंदर से देखना, बाहर से मत देखना। जोर पड़ता है कर्म करने में, जोर पड़ता है कर्म करने में। आपको क्या करना है? अंदर से आनंद रुचि पैदा करनी है, आनंद और रुचि पैदा करनी है। अजीर्णता की बात अभी मैंने आपको समझाई है, सांस लेने की बात मैंने अभी आपको समझाई है।
विकास की गति पर जाना है तो इनको मानना पड़ेगा। तेरी ही ते, तेरे में ही उसकी स्थिति है, फिर तेरी ही में उसका लय भी है। यानी कि जो अंदर बैठा है वो ही उसकी भगवान की विश्वनाथ की स्थिति है और उसका लय भी तेरे ही अंदर है। विश्वनाथ का जो विश्वव्यापी है उसका लय भी तुम्हारे ही अंदर है। हे जगत जननी, तुम कृपा तरंग वासनी से विभूषित करुणामयी सरिता हो। तुम देरी ना करो, तुम देरी मत करो और मुझे आश्रय दो, मुझे अपने में आश्रय दो। और बेटा, विचार ही चेतना में प्रवेश करता है, विचार ही चेतना में प्रवेश करता है। अंदर की करुणा को जगाइए, अंदर की भावना को जगाइए और उस विश्वनाथ को अपनी चेतना में स्थान दीजिए। तुमने देरी की तो जो बुरा तत्व है वो मुझे खा जाएगा, मेरी रक्षा करो। परम पूज्य गुरुदेव ने एक चित्र जारी किया था जिसमें सागर में हम पड़े हुए हैं, तैर रहे हैं, परंतु चारों तरफ से मगरमच्छ हमें घेरे हुए हैं, खाने के लिए मुंह फाड़ करके मेरी तरफ आ रहे हैं। और उसी के बीच में गायत्री माता है जो मेरी तरफ को अपने दोनों हाथ बढ़ा रही है कि आ बेटा, तू मेरे पास आ जा, मैं तेरी रक्षा करूंगी, मैं तेरी रक्षा करूंगी। हे जगत जननी, हे जगदम्बा, हे माता, आप मेरी इन विषय विकारों से मेरी रक्षा करिए, जिसने मेरी ही काशी नगरी को अनेक तरह के व्याधियां लगा दी हैं, मेरी रक्षा करो। हे मुनि मन मानस, हे मुनि मन मारस मरालिके, कुपित होने पर तुम महामारी हो जाती हो, कुपित होने पर तुम महामारी हो जाती हो। अगर संतुलन नहीं बनेगा तो महामारी बनेगी ही बनेगी।
और प्रसन्न होने पर तुम ही संसार की साक्षात जननी स्वरूपा हो। हे मेरी मैया, हे मेरी मां, अब तुम कृपा दृष्टि से हम सब दुखियों की ओर देखो और हमारी रक्षा करो। एक पद और। निपट बसेरे अद ओगुन घनेरे, नर नारे ने अनेरे, जगदम्ब चेरी चेरे हैं। दारिद दुख दुखारी देवी भूषूर भिकारी भीरू, लोभ मोह काम को कलिकमल घेरे हैं। लोक रीति राखी राम, साखी माम देव जानी, जान की बिनती मानी, मातु कही मेरे हैं। महामारी महेशानी, महिमा की खानी, मोद मंगल की राशि, दास काशी वासी तेरे हैं। भावार्थ सुन लीजिए। हे जगत जननी, यहाँ के अन्यायी नर नारी यद्यपि पाप और अवगुणों से पूरे निवास स्थान उनके अंदर हो गया है अवगुणों में, तो भी वो तेरे हैं, तो भी वो तेरे हैं, तेरे ही दास दासी हैं। हे देवी, वे दरिद्रता के कारण अत्यंत दुखी हैं। ब्राह्मण लोग भिखमंगे हो गए और डरपोक हो गए, इसलिए लोभ मोह काम क्रोध इस कलयुग बनकर के उस कलुषता ने हमको आकर के घेर लिया है। देख भगवान राम ने भी अपनी प्रजा के गुण दोषों को उनकी ओर दृष्टि नाक देकर लोक मर्यादा की रक्षा की थी। इसमें स्वयं श्री देवी जी साक्षी हैं। ऐसा जानकर ही माता, इस दास की प्रार्थना पर आप ध्यान देकर एक बार कह दें कि ये सब मेरे हैं, ये सब मेरे हैं। हे महामारी, हे महिमा की खान, हे मंगल और आनंद की राशि, हे महादेवी, ये सब काशीवासी तेरे ही दास हैं। हे मां, इन सब की रक्षा करो। आने वाला समय जो मैंने मगरमच्छ की तरह से मुंह फाड़ करके सबको लीलने के लिए आ रहा है, तेरी शरणागत होकर के, तेरी गोद में निवास करके हम अपनी सुरक्षा कर सकते हैं।
आज की बात को मैं यहीं विराम दे रहा हूं, क्योंकि मेरा समय भी हो रहा है और अभी 12 बजे का समय बदलना पड़ा, 10 बजे से 12 बजे का, क्योंकि अस्पताल का समय यही है। इसलिए मैं वहां से दिखा करके सीधा गंगा विहार 12 बजे पहुंचने का प्रयास करूंगा। बाकी ईश्वर इच्छा, मेरा प्रयास यही है। आप लोग आगे का जो ओंकार नाद है उसको स्वयं कर लें। आज की बात समाप्त।